फ्रेंड्स, आज adani wilmar और adani power दोनों में लोअर सर्किट लग गया। इस लोअर सर्किट के पीछे असली वजह क्या है जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या वाकई में स्टॉक की वजह से लोअर सर्किट लगा या फिर बाजार की वजह से लगा? क्योंकि आज बाजार में बहुत ही भयंकर गिरावट हुई और इस गिरावट के पीछे वजह बनी है आरबीआई का एक अचानक लिया हुआ फैसला। क्या है वो फैसला और उसके वजह क्या बनी, क्यों इतना इमरजेंसी में फैसला लिया गया, सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या आने वाले समय में और भयंकर गिरावट होने वाली है? जिस तरह से आरबीआई ने ये क्विक डिसीजन लिया, क्या इसका इफेक्ट पड़ सकता है आने वाले समय में? क्या इस समय हमें दोनों स्टॉक से जल्द से जल्द निकल जाना चाहिए या फिर अभी इन्वेस्टमेंट बनाए रखना चाहिए? कल हमें रिजल्ट भी देखने को मिलेगा adani power का, कैसे रिजल्ट की संभावना रह सकती है उसको भी जानने की कोशिश करेंगे और क्या रिजल्ट जो दिखाया है अदानी उसका भी इफेक्ट देखने को मिल रहा है, सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वैसे adani wilmar ने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट किया है, उन्होंने कोहिनूर राइस ब्रांड को अपने नाम पे कर लिया, साथ में हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी पछाड़ दिया, तो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, एक तरह से कहें तो माइलस्टोन अचीवमेंट किया adani wilmar ने। लेकिन उसके बावजूद भी आज गिरावट हुई और इस गिरावट के पीछे वजह बाजार की संभावना है, जो बाजार में बड़ी गिरावट हुई। तो इन सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात कर रहे थे तो आज सेंसेक्स 55,669 पर आ चुका है, जहां पे 1306 पॉइंट की बहुत बड़ी गिरावट हुई है, यानी 2.29% गिर गया है सेंसेक्स। और आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी शुरुआत हुई थी, 57,124 के आसपास स्तर था, लेकिन आप देखोगे तो निचले स्तर पे बोले तो बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है। और इस गिरावट के पीछे वजह बनी है आरबीआई का फैसला, अचानक लिया गया फैसला। लगातार जो महंगाई बढ़ रही है और इसकी वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अचानक, जो अभी उसकी अभी डेट नहीं थी मीटिंग की, उसके बावजूद भी उन्होंने अचानक मीटिंग लेके रेपो रेट को बढ़ा दिया, यानी जो 4% रेपो रेट था उसको 4.40% कर दिया। अब इसका मतलब ये हो गया कि आपके जितने भी लोन है वो सब महंगे हो जाएंगे और आपको ईएमआई ज़्यादा चुकानी पड़ेगी। 2 और 3 मई को मॉनेटरी पॉलिसी की एक आपात मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग के बाद में ये फैसला लिया गया था और आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत ने आज बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये जानकारी दी कि रेपो रेट को बढ़ा दिया गया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इससे पहले 6 और 8 अप्रैल के बीच में ये जो मीटिंग हुई थी आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी की, तो उसके हिसाब से अगले महीने इसकी संभावना थी, लेकिन ये अचानक मीटिंग ली गई। और यहाँ पे देखोगे तो 2020 के बाद में रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया था, 4% के ऊपर ही रखा गया था, लेकिन इस बार रेपो रेट को बढ़ा दिया गया और इसका रिएक्शन बहुत ही निगेटिव आया बाजार के ऊपर। और यहाँ पे अब देखो तो इस महंगाई की वजह से आज ये निर्णय लेना पड़ा।
यहाँ पे सीआरआर में भी बढ़ोतरी की गई जो zero point five zero percent कर लिया, बढ़ोतरी की गई है और, और इसको बढ़ा के 4.5% कर लिया है। तो यहाँ पे सीआरआर भी बढ़ा है और आप देखोगे तो मार्केट ने इसको बहुत ही सरप्राइज तरीके से लिया और इस वजह से बड़ी गिरावट हुई। सबसे बड़ी बात यह है कि महंगाई जो है वो लगातार बढ़ रही है और तेल की प्राइस में काफ़ी ज़्यादा उछाल है, उसकी वजह से। सबसे बड़ी बात यह है कि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग उस समय इमरजेंसी में ली गई है जब रूस और यूक्रेन के जंग के कारण जो क्रूड ऑयल है उसकी प्राइस लगातार बढ़ रही है और मेटल प्राइस में भारी उछाल है और इसके लिए पूरी दुनिया में महंगाई बढ़ी हुई है। और ऐसे में आरबीआई ने जो पिछली बार जो महंगाई की दर रखी थी मीटिंग में, वो पिछले पहली तिमाही के लिए 6.3% रखी थी, दूसरी तिमाही के लिए 5% रखी थी और तीसरी तिमाही के लिए वो 5.4% रखी थी और चौथी तिमाही के लिए 5.1% का अनुमान लगाया था। लेकिन अब की बार उन्होंने उन अनुमान में बदलाव किया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि चीफ इकोनॉमिस्ट मदन सबनीस ने पिछली मीटिंग के बाद कहा था कि क्रेडिट पॉलिसी ने जीडीपी और महंगाई दोनों के अनुमान को बदलाव में बाजार को चौंका दिया है। जीडीपी ग्रोथ का अनुमान घटाकर अब 7.2% और महंगाई का अनुमान 5.71% करने का स्पष्ट संकेत है कि आने वाले दिनों में रेपो रेट में बढ़ोतरी की जाएगी और हम इसे कम से कम 50 बीपीएस की बढ़ोतरी की उम्मीद करते हैं। तो वैसे ही लगातार बढ़ोतरी की संभावना बनी हुई है और यही बाजार के लिए निगेटिव संदेश है कि आने वाले समय में और भी रेपो रेट बढ़ सकती है, तो फिर यहाँ पे बाजार में भी संभावना निगेटिव बन सकती है। अब यूएस की फेड मीटिंग के ऊपर भी नजरें रखे रहेगी जो आने वाले दिनों में होने वाली है, वहाँ से भी अगर निगेटिव सिग्नल निकल के आएगा तो फिर बाजार में और भी गिरावट हो सकती है। तो इस समय आपको सावधानी के साथ में काम करना है, नया इन्वेस्टमेंट करने से बचे और जो इन्वेस्टमेंट है उसको अपने हिसाब से उसमें अपना संशोधन करते रहे। अगर आप चाहें तो short term investor profit book करें, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बिना छेड़े बने रहे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो adani wilmar 715 पर आ चुका है, 5% का लोअर सर्किट लगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो एक बड़ा स्टेटमेंट दिया गया है adani wilmar के सीईओ की तरफ से, अंशु मलिक की तरफ से, कि आने वाले जून महीने में 15% की गिरावट हो जाएगी एडिबल ऑयल की प्राइस में, यानी जून महीने में प्राइस गिर सकती है एडिबल ऑयल की। और यहाँ पे अगर देखें तो फिलहाल प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ी है और यहाँ पे अब आने वाले समय इसकी गिरावट की संभावना बन रही है। उनका कहना है कि जून में प्राइस में डिक्लाइन आ सकती है 15% की, और लगभग ये बात है कि इंडोनेशिया भी जो बैन लगा है वो 10 मई को हटा सकता है और ऑयल फिर से आना शुरू हो जाएगा। तो कहने का मतलब है उनकी तरफ से कहा गया है कि जून में प्राइस गिरेगी, लेकिन इसका मतलब यह है कि दूसरा क्वार्टर आ जाएगा तब तब तक उसके पहले इस पहले क्वार्टर की जो नतीजे होंगे उसके ऊपर बड़ी जो प्राइस है उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। मतलब adani wilmar के रिवेन्यू और प्रॉफिट में हमें बढ़ोतरी दिखाई देगी। तो आने वाला जो रहेगा रिवेन्यू रिजल्ट रहेगा वो बेहतरीन रह सकता है।
यहाँ पे एक और बड़ा माइलस्टोन अचीवमेंट किया है adani wilmar ने, हिंदुस्तान यूनिलीवर को पछाड़ दिया है और नंबर वन बन गई है एफएमसीजी सेक्टर में। इस बार जो इनका रिवेन्यू है वो fifty four thousand two hundred fourteen crore rupees निकल कर आया है। आप देखोगे तो हिंदुस्तान यूनिलीवर का जो रिवेन्यू है वो fifty one thousand four hundred sixty eight crore rupees का है। तो पहले नंबर पे आ चुकी है adani wilmar और इस वजह से यहाँ पे तेजी की संभावना बनती। गिरावट जो हुई है वो बाजार की वजह से हुई है, क्योंकि आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिया और इसका असर देखने को मिला। वरना ओवरऑल adani wilmar ने बहुत कुछ कमाल किया है, क्योंकि इन्होंने कोहिनूर बासमती राइस को भी अपने नाम पे कर लिया है। आप देखोगे तो ये कोहिनूर एक बहुत बड़ा पॉपुलर ब्रांड है और इंटरनेशनल ब्रांड है और इसको इन्होंने मैक्रोनिक के पास से खरीदा है। और आप देखोगे तो इनके चार मीनार ब्रांड भी साथ में है और ये यूएस बेस्ड कंपनी है, काफ़ी मजबूत कंपनी है। अब ये adani wilmar ग्रुप का हिस्सा बन जाएगी, तो इसकी वजह से इनके कारोबार में और वृद्धि होगी। अब यहाँ पे एक बार इनके पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर और गिरावट होती है तो 740 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो 726 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 705 का निकल के आ रहा है। ऊपर की तरफ मूव करने पे 775 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक किया फिर 796 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा रेजिस्टेंस 809 का निकल के आ रहा है। तो बिल्कुल तेजी बनी तो आपको 800 के ऊपर ज़्यादा वो दिखाई देगा स्टॉक, लेकिन गिरावट हुई तो फिर 700 के आसपास आएगा। अब एक ही संभावना है कि जो भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर जल्द से जल्द अपना प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि बाजार में बहुत सारे जो रीजन है वो निगेटिव बन चुके हैं। यहाँ पे गिरावट और भी संभव है। मैं लगातार आपको भी बोल भी रहा हूँ कि प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को कोई डरने की बात नहीं है, भले ही गिरावट हो जाए फिर बहुत तेजी से स्टॉक बढ़ेगा। आने वाले समय में आपको ये स्टॉक वाकई में मालामाल कर देगा। अब हम चलेंगे adani power लिमिटेड की तरफ। तो स्टॉक 266 पर आ चुका है, जहाँ पे 5% का लोअर सर्किट लगा और यहाँ पे जो गिरावट है इसके पीछे वजह है बाजार की गिरावट, भयंकर गिरावट हुई, एक तरफा गिरावट हुई और इस गिरावट के पीछे वजह आरबीआई का फैसला जो अचानक लिया गया, बाजार ने इसको पसंद नहीं किया। जो फैसला लिया गया कम से कम उसके लिए एक बार माहौल बनाया जाता तो थोड़ा सा बाजार उसको डिस्काउंट कर लेता, लेकिन ये जो अचानक फैसला लिया गया है और इस वजह से बाजार ने उसको निगेटिव रिएक्ट किया और बड़ी गिरावट हो गई। इसके बीच में कल हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा adani power का और रिजल्ट इस बार पॉजिटिव रहने की पूरी संभावना है। कामकाज उनका अच्छा रहा है। पिछले दिनों इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन भी बढ़ा था और साथ में इनका जो ग्रीन एनर्जी का बिजनेस है वो भी अच्छा ग्रो कर रहा है और इस वजह से adani power का रिजल्ट हमें बेहतरीन देखने को मिल सकता है। और कल हमें इंतजार करना होगा, जैसे रिजल्ट आएगा उसके बाद उसको एक बार रिजल्ट को भी हम एनालिस करेंगे। लेकिन adani power में आपको निवेश बनाए रखना चाहिए। Short term investor profit book कर ले, काफ़ी अच्छी तेजी वहाँ पर भी बनी है, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बिल्कुल इसमें बने रहे। एक बार इसके पिवट लेवल को चेक कर लेते तो यहाँ से और गिरावट होती है तो 272 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटेगा तो फिर 264 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 256 का निकल के आ रहा है। ऊपर की तरफ मूव करने पे 288 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक कर लिया तो फिर 296 तक स्टॉक जाएगा और आगे पहुंच गया स्टॉक तो फिर 304 भी जा सकता है, यानी 300 को पार भी कर सकता है। तो पॉजिटिव माहौल बना तो 300 के पार है, अगर गिरावट होगी तो फिर 250 के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। तो अभी फिलहाल वेट एंड वॉच करना है, नया इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ना करें किसी भी स्टॉक में, बाजार की संभावना निगेटिव बनी हुई है। लेकिन जो भी आपका इन्वेस्टमेंट है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर अगर आप है तो स्टॉक को बिल्कुल ना छेड़े। अभी कितनी भी गिरावट हो स्टॉक नीचे आए, जब तक आप बेचोगे नहीं आपको लॉस नहीं होगा। आने वाले समय फिर से तेजी बनेगी और आपके जो हमने टारगेट रखे हुए हैं, जो टारगेट है वो टारगेट बिल्कुल अच्छी हो जाएंगे, कोई चिंता की बात नहीं। लेकिन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर को जल्द से जल्द प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है। आने वाले समय में और भी नीचे गिरावट होगी।
आप चाहे तो फिर से निचले लेवल से खरीदारी करके अपने शेयर वापस ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.